नमस्ते दोस्तों, POONAM'S MAGIC KITCHEN में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम दिवाली स्पेशल बहुत ही टेस्टी सी मिठाई बनाएँगे, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी बनेगी और इसे हम बिना किसी मावा, बिना किसी मिल्क पाउडर और घी, चाशनी, कंडेंस मिल्क और बिना किसी छेना और पनीर से घर में ही रखी दो चीज़ों से इस मिठाई को बना के तैयार करेंगे और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। तो पानी मैंने इसलिए डाला है ताकि जो दूध इसमें डालेंगे वो तले से लगे नहीं। अब हम एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लेते हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे एक लीटर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। तो आप यहाँ पे फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करिएगा, उससे मिठाई जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो साथ ही हमें दूध को गर्म कर लेना है और इसे पका लेना है, यानी कि इसे एक तिहाई कर लेना है, क्योंकि इस दूध से हम रबड़ी बना के तैयार करेंगे। तो इस तरीके से देखिए, अच्छे तरीके से बीच-बीच में इसे हमें चलाते रहना है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये जो मिठाई बन के तैयार होगी ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। साथ ही झटपट से आप इसे बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए, यहाँ पे दूध में एक अच्छा सा उबाल आ रहा है और इसके किनारों से मलाई को ज़रूर निकालते रहिएगा और दूध में मिक्स करते रहिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्लेम को कर लेते हैं लो टू मीडियम और इसमें से हम दो कलछी दूध को बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। तो इसका इस्तेमाल हम अभी बाद में करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, बाउल के अंदर मैंने दो कलछी दूध को निकाल लिया है। तो इसे हम अभी साइड पे रख लेते हैं और इसे गैस को कर लेते हैं लो टू मीडियम। और जो बॉल के अंदर मैंने दूध निकाल के रखा था ना, उसमें मैंने एक चम्मच यहाँ पे चीनी डाल दिया है और चीनी को दूध में मिक्स कर लेते हैं। साथ ही यहाँ पे देखिए, दूध में एक अच्छा सा उबाल भी आ रहा है और दूध की क्वांटिटी यहाँ पे देखिए आधी हो गई है और हमें इसको एक तिहाई कर लेना है, यानी आधे से थोड़ा सा कम पका के कर लेना है ताकि ये रबड़ी के फॉर्म में आ जाए। और देखिए, किनारों से मलाई को इसे निकालते हुए दूध में मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे हम चीनी डाल देते हैं। तो चीनी यहाँ पे मैंने चार चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। तो जो रेगुलर घर की चम्मच होती है ना, जिसे हम खाना खाते हैं, तो उसी से मैंने यहाँ पे चार चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। तो आप मीठा जितना भी खाते हो यहाँ चीनी की क्वांटिटी कर सकते हैं। साथ ही मैंने कुछ केसर के धागे डाल दिए, इससे क्या है, मिठाई का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल दिया है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है और इसे हमें अच्छे से पका लेना है कि दूध की हमें रबड़ी बना लेनी है। तो इस तरीके से किनारों से मलाई को निकालते रहिएगा और यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो मिठाई बनेगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब फ्लेम को यहाँ पे मैंने बिल्कुल ही लो कर लिया है और ये देखिए रबड़ी यहाँ पे हमारी बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितनी ही गाढ़ी और दानेदार बनके तैयार हुई है। तो बिल्कुल ही फ्लेम को यहाँ पे मैंने लो कर लिया है। तो यहाँ पे अब हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देते हैं।
जिसमें से बारीक कटी हुई एक चम्मच मैंने यहाँ पे पिस्ता डाल दिया। इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। साथ ही यहाँ पे बारीक कटा हुआ दो चम्मच मैंने बादाम डाल दिया है और बारीक कटा हुआ दो चम्मच यहाँ पे काजू डाल देते इससे क्या होगा, टेस्ट जो हमारी मिठाई का होगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आएगा और अच्छी मिठाई बनके तैयार होगी। तो आप गैस को कर देते हैं बंद और ये देखिए हमारी रबड़ी बनके तैयार हो गई है। तो अभी जैसे जैसे ये रबड़ी ठंडी होगी ना और गाढ़ी हो जाएगी तो इसे ज़्यादा गाढ़ा मत करिएगा। तो इसे हम रूम टेम्परेचर पे आने देते हैं, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आठ से दस मैंने यहाँ पे ब्रेड ले ली है। तो ये वाइट ब्रेड मैंने ले ली है। तो इस मिठाई को आज हम ब्रेड से बनाएँगे। तो ऐसा नहीं है कि इस मिठाई को ब्रेड से बनाएँगे तो ये मिठाई हमारी अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए क्या करना है, हमें इसके किनारों को अलग कर लेना है। तो इस तरीके से चाकू की मदद से आप बहुत ही आसानी से इसे कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए तो इस तरीके से चक्कू या कैंची से आप इसे कट कर लीजिएगा, बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। तो यहाँ पे आप ताज़ी ब्रेड का ही इस्तेमाल करिएगा, उससे क्या होगा, जो कलाकंद बनेंगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के और सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरीके से ब्रेड के किनारों को अलग कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए एक ब्रेड के किनारों को मैंने अलग कर लिया है, अब दो ब्रेड को मैंने एक साथ ले लिया है और इस तरीके से देखिए इसके किनारों को मैं अलग कर लेती हूँ। तो इसी तरीके से हम सभी ब्रेड के किनारों को यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सभी ब्रेड के किनारों को मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। तो चलिए हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ट्रे ले लिया। तो आपके पास कोई भी ट्रे हो या कांच का ट्रे हो, कोई भी चीज़ें यहाँ पे आप ले सकते हैं जिसमें इस मिठाई को हम बनाएँगे। तो यहाँ पे जो हमने रबड़ी बना के रखी थी ना, तो सबसे नीचे हम यहाँ पे रबड़ी को लगा देते हैं। तो इस तरीके से दो से तीन कलछी आप अच्छी तरीके से भर के यहाँ पे नीचे की साइड में लगा दीजिएगा। तो चारों तरफ मैंने देखिए रबड़ी को अच्छे से फैला लिया है। अब यहाँ पे ब्रेड की स्लाइसेस लगा देते हैं जो हमने कट करके रखी थी, इस तरीके से देखिए। और इस तरीके से यहाँ पे देखिए हमें सभी ब्रेड को यहाँ पे लगा देना है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने ट्रे में अच्छी तरीके से ब्रेड को लगा दिया है और किनारों में थोड़ी जगह बची थी उसे ब्रेड को कट करके मैंने लगा दिया है। अब यहाँ पे जो दूध हमने रखा था ना उसे यहाँ पे डाल देते हैं। तो इस तरीके से एक एक चम्मच हमें दूध को डाल देना है। इससे क्या होगा, जो ब्रेड होगा ना थोड़ी सी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से ज़्यादा दूध मत डालिएगा, एक से दो दो चम्मच करते हुए डाल देना है। अब हमने यहाँ पे जो रबड़ी बना के रखी थी ना, ब्रेड के ऊपर से ये रबड़ी लगा देते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमें बहुत ही आसानी से ये लगा देना है। तो इस तरीके से देखिए ब्रेड के ऊपर मैंने रबड़ी लगा दिया, बहुत ही आसानी से ये हो जाता है फ्रेंड्स और बहुत ही आसान मिठाई है, झटपट से बन के तैयार हो जाती है।
और फिर ये ब्रेड की स्लाइसेस ऊपर से लगा देनी है। तो इस तरीके से देखिए कितनी ही ज़्यादा आसान है और झटपट से आप इसे बना के तैयार कर लोगे। और किनारों के साइड जो जगह बची थी उसमें मैंने ब्रेड को कट करके लगा दिया। फिर उसी तरीके से देखिए यहाँ पे जो दूध हमने रखा था ना, उसे डाल देते एक एक चम्मच करके। तो ये देखिए सभी ब्रेड पे मैंने दूध को डाल दिया है एक एक चम्मच करके। और फिर क्या है, फिर से रबड़ी हम यहाँ पे अच्छे से फैला देते ऊपर की साइड में रबड़ी अच्छे तरीके से लगा दीजिएगा सभी ब्रेड पे। तो इस तरीके से देखिए अच्छे तरीके से ब्रेड के ऊपर रबड़ी को हमें लगा देना है। ये देखिए, और ये देखिए रबड़ी कलाकंद हमारा बनके तैयार हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा यकीन मानिए फ्रेंड्स, टेस्टी बनेगा। तो इस तरीके से बारीक कटा हुआ हमने यहाँ पे पिस्ता और बारीक कटी हुई हमने यहाँ पे बादाम को डाल दिया है, बारीक कटा हुआ काजू भी डाल देते हैं। तो इस तरीके से बारीक कटा हुआ काजू, बादाम और यहाँ पे पिस्ते से हमने इसकी गार्निशिंग कर दी है। ये देखिए कितना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब इसे हमें अच्छी तरीके से सेट होने के लिए आधे घंटे के लिए रख देना है। और यहाँ पे देखिए हमारा कलाकंद अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। ये देखिए इसे हाथों से हम टच कर रहे हैं ना तो बिल्कुल भी हाथों से चिपक नहीं रहा है। अच्छे तरीके से आधे घंटे में सेट हो गया है। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा रबड़ी कलाकंद बन के तैयार हो चुका है। और ये देखिए कट करने से ही आप लोग को अंदाज़ा पड़ रहा होगा ना कि कितना ही ज़्यादा टेस्टी और साथ में ये सॉफ्ट भी बना हुआ है। ये देखिए टू इन वन कलाकंद बन के तैयार हो गया है। ये देखिए बहुत ही कम सामान से बनके ये मिठाई जो है तैयार हो जाती है। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए आप लोग, इस तरीके से बना के आप इसे फ्रिज में रखकर तीन दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। और ये मिठाई जो है इतनी ज़्यादा सॉफ्ट बनती है ना कि मुंह में जाते ही घुल जाए। तो ये देखिए रबड़ी कलाकंद हमारा बन के तैयार हो चुका है। इसे आप दिवाली पे ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही कम सामान से आप इसे झटपट से बना सकते हैं, क्योंकि दिवाली का टाइम चल रहा है, हर घरों में बहुत ही ज़्यादा घर में काम रहते हैं, सफाई का काम रहता है। तो इसलिए इस मिठाई को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कमेंट में कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.